प्लीज गाइट कीजिए इनुवर्स जो भी मेरे वीवर्स देख रहे हैं इनकी लव लाइफ में क्या चल रहे है करेंट सुचेशन क्या है इनकी लव लाइफ की सुचेशन क्या है प्लीज गाइट कीजिए ओके प्लीज गाइट कीजिए का इनुवेर्स जिनको भी मुझसे प्रस्नल रिडिंग लेनी है वाट्स अप नमबर पर कॉंटेक्ट करके बुकिंग को कन्फर्म करवा सकते हैं ठीक है ओके पेज आफ सॉर्ट्स का कार्ड है फरस्ट कार्ड ठीक है यहां पर जज्जमेंट का कार्ड है ओके तो यहां पर टैन आफ कप्स फोर आफ कप्स प्लीज गाइट कीजिए सिक्स ओफ पैंटिकल्स टावर ओके इतने कर्ड कार्ड अंट से है थेख चलो देखते हैं यहां पर बॉटम की ऐनेडीजी है यहां P En strongest ठीक है ओके चलो देखते हैं कि आपकी लव लाइप में Each पकर बार चेंजेस आने वाली थीक है? तो चलिए देखते हैं देखो यहां पर जो फDING कार्ड में भी मुझे बता रहा है कि आपकी लाइफ में आपकी लॉब लाइफ में आप अपने पॉर्शन के दो है ना एक्ठर लेने का वेट कर रहे हो तेक है आपके person जो है आपके लिए action नहीं ले रहे हैं आपको commitment नहीं दे रहे हैं इसकी वज़ा से आप परेशान हो यहाँ पे devil की energy भी मुझे बता रही है कि आपके जो person है यह third party involvement में है और आप third party से बहुत परेशान हो चुके हो आपकी love life में यह तहस नहस मजा के इन्होंने पूरा रखा है और आपके person के बीच में ठीक है तो यहाँ पे third party involvement है और इसी की वज़ा से आपका जो relationship है मुझे खराब होता हुआ नज़र आ रहा है ठीक यहाँ पे देख रहे हो the tower का भी card है यादि की बहुत सारे मेरे viewers ऐसे हैं जो no contact situation में है और उन्हीं की वज़ा से जो है ना no contact में होने की ही वज़ा से जो है आपका आपकी person के साथ बिलकुल भी यहाँ पे जो है चीज़े नहीं solve हो पा रही है आप चारे हो solve करने की लेकिन चीज़े solve नहीं हो पा रही है क्योंकि यहाँ पे problems बहुत जादा है ठीक है बहुत जादा मुझे नज़र आ रहा है आपके card में यहाँ पे अचानक से ही जो है आपके person ने आपको block कर दिया है अचानक से आपसे हर रिस्ता तोड़ लिया है अचानक से इस person ने बोला कि नही हम शादी नहीं कर सकते हैं मैं आपको commitment नहीं दे सकता मैं आपके साथ नहीं रह सकता आप अलग हो जाओ मैं अलग हो जाता हूँ तो इस तरीके से यहाँ पे चीज़े हुई है और आचानक से आपके person का mind change हुआ है और यह आचानक से ही सब चीज़ बदलते हुए चले गये ह हैं अपना माइंड चेंज करते हुए जो है ना यहाँ पे चले गए हैं आपके खिलाफ ठीक है तो यहाँ पे मुझे यही नजर आ रहा है कि आपके जो परसन है बहुत जादा यहाँ पे एक रूडली नेचर दिख रहा है है रूडली यह बिहेव करके जो है ना एक कहते हैं कि शैतानी रूप है ना शैतानी रूप इन्होंने दिखाया है और आपसे जो है ना यह परसन आचानक से अलग हो गया क्योंकि यहां पे थर्ट पार्टी इन्वाल्मेंट है जैलेसी है इगो है ठीक यहाँ पे यह मुझे नजर आ रहा है ठीक और यहाँ पे अगर मैं इन्तिजार है आपको भरोसा है युनिवर्स पे डेस्टनी पे कि हाँ आपके साथ जो है ना आपको जज्जमेंट मिलेगा आपको जज्जमेंट मिलेगा है ना तो आप इन्तिजार कर रहे हो मुझे यहाँ पर यही नजर आ रहा है कि आपको जज्जमेंट का वेट है ठीक यहाँ पे black magic भी हो सकता है आप दोनों के बीच में आप दोनों के relationship को यहाँ पे खतम करने के लिए यहाँ पे मैं देखू ना तो black magic का भी use मुझे नजर आ रहा है और black magic की वज़ा से आपका आपके person के साथ connection यहाँ पे मुझे खतम होता हुआ नजर आ रहा है ठीक है एक वज मुझे यही नजर आती है कि यह person आपको time नहीं दे रहे है ठीक है कूछ लोगों मुझे यह नजर आ रहा है तो आपके relationship में क्या changes आएंगे आप सोच करके परिशान हो यहाँ पे काफी अपसोस भी हो रहा है आई थिंक आपने अपने relationship में बहुत कुछ दिया है बहुत कुछ किया है अपने relationship में ठीक है और यहाँ पे जितना आपने दिया है उतना आपको मिला नहीं है equal given take का आपको मिला नहीं है आपकी चाहत रही है कि आपको आपके परसन भी उतना ही यह करे लेकिन मुझे नजर आ रहा है कि यहाँ पर आपके परसन आपको चाहते हैं जिसकी वज़ाआ से आप परेशान हो, ठीक है, आप यहाँ पे future के शपने देख रहे हो, फूचर के लिए सपना भी देखा था, आप लोगों ने, आप लोग दोने ने सपना देखा था यहाँ पे future में हम ये करेंगे, future में हमारी family होगी, हमारे बच्चे होंगे, है ना, तो इस तरह के सपने देखे गए हैं यहां पे सपने तो मुझे नजर आ रहे हैं कि बच्चों के सपने देखे गए हैं एक खुबसूरत सा घार हो छोटा सा यह खुबसूरत हो ठीक है तो यहां पे इस तरह के सपने देखे गए हैं ठीक है यहां पे यह पूरे नहीं हुए जिसके जैसे जो है ना आप परेशान मुझे नजर आ रहे हो ठीक है रहां यहाँ पे आपकी एनर्जी मुझे नजर आ रहे है कि आपकी एनर्जी हाई है आपने अपने इंट्यूशन्स पर वर्क किया है तो मुझे यह नजर आ रहा है आपकी relationship का अभी ठीक है अब देखते हैं कि changes आने वाले हैं ठीक है अगली पंदरा दिनों में ठीक है 15 डेज ठीक है next 15 डेज में क्या कुछ होने वाला है ओके next 15 डेज में इनकी लव लाइफ में क्या changes आने वाले हैं प्लीज मुझे गाइड कीजे next 15 डेज next 15 डेज oh king of cups the tower the high priestess ठीक है यह अगें कार्ट सागे मेरे पास ठीक है please guide कीजे king of swords यहां पर nine of cups वाव बहुत ही अच्छा कार आया है okay ace of wands very nice please guide कीजे इनिवर्स six of swords page of swords फिर अगें इसमें से जो repeat कार्ड आये ना इश्वर कुछ बताना चाहते हैं आपको 10 of cups देखलो यह भी repeat है तो आपके लाइफ में क्या changes आने वाले हैं तो यहां पर अगर मैं देखू ना तो देखो king of cups का कार्ड है next 15 डेज में आपके परसन आपके बारे में ज्यादा सोचने वाले हैं next 15 डेज में मुझे नज़राता है कि आपके परसन deeply thinking करके जो है ना एक यह रास्ता निकालेंगे आप तक पहुंशने का आपको contact करने का ठीक है आपके परसन के दिल में feelings है emotions है emotional भी बहुत जादा है यह परसन तो मुझे नज़राता है कि यह परसन जो है ना यहां पे king of cups के card से यही दिख रहा है मुझे कि आपके जो परसन है ना काफी ज़्यादा आपके तरफ attract होंगे next 15 डेज में जो है ना इनकी इनकी बेचायनी बढ़ने वाली है यानि कि आपकी यहां जो है ना आपके परसन को ज़्यादा आने वाली है और यह जो separation है यह जो आप दुनों का no contact है आपके परसन आपसे बात नहीं करते अच्छे तरीके से है ना तो वो चीज़े जो है ना मुझे खतम होती भी नजर आ रही है वो चीजों से जो है ना आपको राहत मिलने वाली है जहां तक कि मुझे cards बताते हैं ठीक है आपका जो card है ना clear है कि आपके जो person है आपके सक्कारे में ही सोचने वालें next 15 डेज में ना इनको बहुत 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 याद आएगी और यह person चाह करके भी जो है ना उसको भूलानी पाएंगी जिस तरह से यह आपकी यहाद आएगी और इस तरह से इनको बेचैनी होगी जिस तरह से इनको परिशानी होगी है नहीं यह जो है ना ignore करेंगे ना तो यही समझेंगे ठीक है क्योंकि यहां पर इनका जो है ना balance नहीं बन पाएगा यहां पर यह person जो है ना आपके तरफ attraction महसूस करेंगे आप इतनी जदा attractive लगोगी कि यह person आपको contact करने को मजबूर हो जाएंगे ठीक है और यह करेंगे ही करेंगे यहां पर मुझे यही नज़रा रहा है कि यह person जो है ना आपको contact करेंगे ठीक है यह ना चाहकर करके भी जो है आपके पास भागे भागे आएंगे दोड़े दोड़े आएंगे क्योंकि यहां पे बता रहे हैं कि आपके बारे में सोच करके और यह बेचार होने वाले हैं थीक है यहां पे क्योंकि टाइम चेंज होने वाला है मुझे यही नज़र आ रहा है आपके कार्ड में कि रापकी लव लाइप से काफी ज़ाधा रिलेटेड रहेगा थीक है वो प्रॉब्लम हुए नजर आ रही है ठीक है इस बात करते हैं यहां पे आपके आपके जो है आपके जो strengths का इसका अभी कार्ड मैंने का है कि जैसे जजर जो है नवन लองनल तो यहां पर क्या होगा कि जैसे जड़े अंधेरे की तरफ हम यहां थो तो मारी टरफ उजाला भी आता है है ना इस सब दो यह परशसा हमेशा करते हैं आपको इग्द Commerce करते हैं आपको ऩौलत करते हैं अप को और गौत एसास होने वाला है कि आप इन से कितना प्यार करते हो कितना जुड़े हो ठीक है यहाँ पर मुझे यह नजर आ रहा है आपकी विश्ट ठीक है आपकी विश्ट यहाँ पर फुल्फिल होने वाली है इन 15 डेज में ठीक है 9 of Cups की एनजी है यानि कि आपने जो विश्माणी है देख रहे हो इनके पास सब है ठीक है इनके पास जो है ना सब चीज है तो यहाँ पर वही है कि आपनी जो विश्माणी है ना next 15 डेज में अपने love life के लिए या फिर manifestation किया है इतना सफर किया है अपने love life में इसको सही करने के लिए तो वो मुझे नजर आता है कि वो सारे काफी हद तक अपने person से contact कर पाओगे और यहाँ पी चीजे जो है ना बदलेंगी ठीक है बदलेंगी unexpected बदलेंगी ठीक है यहाँ पर जो आपने सोचा नहीं वह अचानक से हो गया next 15 डेज में आपके person के साथ आपके new beginning मुझे नजर आ रही है यहाँ पर Ace of Wands का card है new beginning आपक Six of Swords का भी card है ठीक है Six of Swords का card भी मुझे clearly बता रहा है कि आपके जो person है आपकी तरफ यह दीरे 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 करके जो है ना यहाँ पे देखो क्या है ना कि चीजे जो है ना बदलती है ठीक है बदलने में टाइम नहीं लगता बस आदमी को patience रखनी पड़ती है ठीक है तो इ सीन की अनुसार मुझे यहाँ लग रहा है यहाँ पे दीख रहा है कि आपके जिन्दगी में बदलाव धीरे धीरे करके जो है ना यहाँ पे आने वाला है in next 15 days में आपकी person का मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपकी life में entry होने वाली है यह person कोई ना कोई decision लेकर कि जो है clear decision लेकर कि आपकी तरफ बढ़ने वाले हैं ठीकिध आपकी तरफ action लेने वाले इनका clear देख रहे है कि हां यह आपकी तरफ action लेंगे तीक है यहाँ पर clear है card क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो 10 of cups का भी card है 10 of cups का card भी मैंने यह पास पहले आया था कि हां आपको जो है, आपका एक ख्वाब है कि आपके person के साथ commitment हो, शादी हो, बच्चे हो, घर हो खुबसूरत सा है ना तो वो भी मुझे next 15 days में आपके person मुझे commitment देते हुए नज़र आ रहे है आपके person आपको commitment दे सकते हैं आपके person आपको जल्द से जल्द contact करने की कोशिश करेंगे जहां तक कि मुझे नज़र आ रहा है कि ये person से बरदाश नहीं होने वाली है ये person जो है न, directly action ले करके आपको proposal मारने वाले है ठीक है, यहां पर clearly नज़र आ रहा है आपके cards में ठीक है, तो मुझे तो यही नज़र आ रहा है फिलाल ठीक, तो आपकी love life में जो है न, changes आने वाले है क्या आपकी person जो है न, आपकी life में आने वाले है next 15 days में ठीक है, तो यह मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है तो reading को करते हैं खत्म, मिलते हैं अगल reading में फिल तब तक हसते रहें, मस्कुराते रहें और खुश रहें, बाबाई